जैसे कि हम लोग जानते हैं कि manisha rani बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रही हैं एंड भगवान करे किसी की नज़र ना लगे एंड इसी तरीके से ग्रो करती रहे। हम लोग हमेशा बात कर रहे हैं कि बिग बॉस के बाद manisha rani दोबारा बिग बॉस में जाएगी, टीवी वाले में जाएगी, लॉकअप में जाएगी, खतरों के खिलाड़ी में जाएगी। यार ठीक है, रियलिटी शोज ठीक है, बट manisha rani को फिल्म मिलनी चाहिए जो मैं चाहता हूँ। उसका रीज़न तुम्हें पता ही है कि manisha rani बहुत ही कमाल की एक्ट्रेस है। दूसरा रीज़न ये है कि she deserves to be in films, क्योंकि ऐसा एंटरटेनमेंट पैकेज अगर हमें फिल्मों में देखने को मिल जाए तो मतलब क्या ही मज़े आएंगे थिएटर्स में। और अगर हम बात करते हैं पर्टिकुलरली manisha rani के एक और इशू के बारे में, वो इशू था बिग बॉस के अंदर जब पूजा भट्ट ने बोला था कि तुम हीरोइन मटेरियल नहीं हो, तो वो जो खुद डायरेक्टर मटेरियल नहीं है वो उसने जब manisha rani को ये बात बोली थी तो वो बात manisha rani के भी दिमाग में घर करी होगी और हमारे दिमाग में भी घर करी थी कि भैया जो डायरेक्टर जिसने पूरी ज़िंदगी बैठ के दारू पी हो, ठीक है, सारा कुछ करियर बना बनाया बाप के हाथों से करियर पैकेज में मिल गया हो, प्लस उसने एक फिल्म डायरेक्ट करी हो जिसमें उसने सिर्फ और सिर्फ कपड़े उतार के दिखाए हों लोगों को, तो ऐसी डायरेक्टर manisha rani के करियर के ऊपर टिप्पणी करेगी, वो डिसाइड करेगी कि उसे फिल्म मिलनी चाहिए या नहीं। आपको क्या लगता है manisha rani को जल्दी फिल्म करनी चाहिए या नहीं? हम देखना चाहते हैं कि manisha rani की पहली फिल्म कौन सी होने वाली है। I am very much eager to watch के when that is going to happen और which film is going to be that film जिसमें मनीषा डेब्यू करेगी। आपके क्या विचार हैं कमेंट सेक्शन में लिख के मेरे को ज़रूर बताना, बिकॉज मैं जानना चाहूँगा यार कि रियलिटी शोज़ ठीक है, टेलीविज़न ठीक है, मस्ती मजाक ठीक है, लेकिन सीरियस एक्टिंग जहाँ पे फिल्मों में होती है, आजकल तो वैसे कम होती है, लेकिन अगर हो तो मनीषा कौन सी फिल्म में जाएगी, तो ये आप लोग भी सोच के बताओ, या आने वाली किस तरीके की फिल्म में आप उसे देखना चाहोगे, ये भी मैं जानना चाहूँगा। तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Will talk to you more about this. Will see you in another video guys. जय हिंद, मिलता हूँ बहुत जल्दी।